हेलो गाईज, वेलकम बैक टू दा चनल, आज हम आपके लिए एक बहुत अच्छा स्टोक लेके आई हैं, ये जो कमपनी है, ये जो रियल एस्टेट होता है, उसके बिजनस में इन्वोल है, और किसी समय ये जो स्टोक है, ये 364 रुपे के उपर भी टेड करता था, ये देख 99 परसंट का इसमें डाउनफोल हो चुका है, तो एक बहुत ज़्यादा इस स्टोक में अभी क्रेक्शन हो चुका है, तो एक परकार से इस स्टोक में बाई करने का एक मोका भी है ये, इसमें जो पर मोटर है, उनकी जो ओर्लिंग है, वो 30% से उपर की बनी हुई है, एक प् बिजनेस है, उस बिजनेस में ये कंपनी इनवोल है, जो बड़ी-बड़ी जो बिल्डिंगे होती है, जो टावर होती है, उनको बनाने का काम ये कंपनी करती है, और ये फिर उनको रेंट के उपर देखे भी अपना जो रिवेन हो जनेरेट करती है, अगर इसकी मार्केट क हैं वो भी बिल्कुल एक नाम मातर की हैं एक पैंट साथ क्रोड की हैं जबकि इसकी जो टोटल एसेट है वो 32 पैंट 40 क्रोड की है और यह जो स्टोक इसमें वो लूबी ठीठा की रहती है तो इसका जो ओल्टेम लाइए وجह वह भी 364 रुपिया है और यह देखिए इसकी जो सेल्ज है वो गौटर वाइज लगाता रहोने लग रही है मार्च दुजाश चौ़विस कर्वाटर में इसने 40 लाक की सेल्ज की है जून दोजाचोबिस के क्वार्टर में भी इस ने 49 लाग की सेल्ज की है और इसकी जो अधर इंकम है वो 22 लाग की एक लाग की ऐसे हो जाती है इसका जो नेट प्रोफिट है यहाँ पर नेगेटिव है नहीं तो 7 लाग का 3 लाग का यह देखिए 17 लाग का 61 लाग का 49 लाग का ऐसे हो जाता है तो एक भूत अच्छा नेट प्रोफिट यह जो कमपणी हभी जरनेट करने लग रही है और एक प्रोफिटेबल कमपणी है इसकी अपर जो करजा हभी वो 6.46 करोड का है इसकी जो रिज़रो का एपिटल है वो नेग 30.49% की ओल्डिंग प्रमोटर की बनी होई है और जो टोटल नंबर ओफ शेर होल्डर है इस कमपणी में उनकी जो संक्या है वो 1723 है देखिए अभी जो यह स्टोक है यह 23 रुपे की अपर्टेर करने लग रहा है तो काफी अच्छा स्टोक और एक पंडामेटल काफी एक स् कोपनी है तो अगर आप इसमें बाई करना चाहते तो आप इसकी 50 कौन्टेटी हो गया 100 कौन्टेटी हो गया ऐसे करके इसको आप बाई कर सकते हैं तो इस टोक में भी काफी करेक्शन हो चुका है तो इसने एक लगातार एक अच्छे रिटन निकाल के भी अपने इन्वेस्